जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में नवग्रहों में शनि को एक प्रमुख स्थान हासिल किया गया है। इन्हें न्याय का देवता, कर्म फलदाता कहा गया है। कहते हैं कि शनिदेव यदि किसी व्यक्ति पर प्रसन्न हो जाए तो उसे रंक से राजा बना देता है और अगर उनकी क्रूर दृष्टि पड़ जाए तो व्यक्ति की मुसीबतों को बढ़ा देता है। ये हमारे जीवन में हमें कर्मों के मुताबिक फल देते हैं, यानी अगर आप अच्छे कर्म करेंगे तो अच्छे फल देंगे और अगर आप बुरे कर्म करेंगे तो उसी के अनुसार आपको फल मिलते हैं। अब शनि जो है वो अपनी राशि में चल रहे हैं, मकर राशि में 2020 से। मकर राशि में उनका गोचर है और अब 7 जनवरी 2021 से शनि अस्त हो चुके हैं। अस्त का मतलब तेजहीन हो जाना, यानी अब वो उतना प्रभाव नहीं दे सकते हैं। ऐसी स्थिति में इस वर्ष में 2021 में जो शनि है उनका राशि परिवर्तन नहीं होगा। पूरी वर्ष भर ये मकर राशि में ही रहेंगे, अपना राशि परिवर्तन नहीं करेंगे। लेकिन राशि परिवर्तन नहीं करेंगे, लेकिन नक्षत्र का परिवर्तन जरूर करेंगे। और अभी जो है शनि उत्तर साढ़ा नक्षत्र में चल रहे हैं, जहां पर सूर्य भी है और जिसका स्वामी सूर्य है। 22 जनवरी को शनि इस उत्तर साढ़ा नक्षत्र से निकलकर श्रवण नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे, जिसके स्वामी चंद्रदेव हैं। चंद्रदेव का आधिपत्य प्राप्त है उनको। अब इनका जो ये गोचर होगा, जो नक्षत्र का परिवर्तन होगा, इसी के आधार पर ये अपने जो प्रभाव हैं उनमें क्या कुछ तुला राशि के लोगों को देने वाले हैं, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि तुला राशि के लोगों के लिए इस नक्षत्र के गोचर का प्रभाव कैसा रहेगा, क्योंकि नक्षत्र सूर्य के नक्षत्र से अपने पुत्र, अपने पिता के नक्षत्र से ये चंद्र के नक्षत्र में आ गए हैं और चंद्रदेव हमारे मन के कारक ग्रह माने जाते हैं। तो वीडियो को विस्तार से जानने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। चैनल पर यदि पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ प्राप्त होती रहेंगी। दोस्तों, ये जो चंद्रमा का, चंद्रमा के जो नक्षत्र में शनि का गोचर हुआ है, ये आपके लिए मानसिक रूप से ठीक रहेगा। और देखिए, तुला राशि के लोगों के लिए ये बहुत अच्छा रिजल्ट्स देने वाला साबित होगा, क्योंकि प्रॉपर्टी के क्षेत्र में ये आपको बहुत अच्छे लाभ दे सकता है। सबसे अधिक उन लोगों को फायदा होगा जो प्रॉपर्टी के काम से जुड़े हुए हैं। आप बिल्डर हैं, आप प्रॉपर्टी डीलिंग करते हैं, या आप इसी तरह के कुछ जो बजरी, सीमेंट या फिर पत्थर, इस तरह के सामान की आप बिक्री करते हैं, तो उनके लिए ये समय बेहद लाभदायक रहेगा।
और इस अवधि में आपकी जो खरीदारी होगी, किसी महँगी वस्तु की खरीदारी, वो भी आपके लिए शुभ रहेगी। आपका आर्थिक पक्ष भी मजबूत होगा। लेकिन कुछ ऐसी चीजें भी हैं जहाँ आपको सावधानियाँ रखनी होंगी, जैसे यहाँ आपकी माता को कुछ परेशानी हो सकती है, माता को स्वास्थ्य संबंधी परेशानी हो सकती है, तो उनको इससे आपको थोड़ा माता के स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा। बाकी ये जो नक्षत्र का परिवर्तन होगा ये आपके लिए बहुत हद तक आपके आर्थिक रूप से आपको ऊंचा उठाने वाला होगा, आगे लेकर जाने वाला होगा। इस दौरान आप अपनी चिंता को तो त्याग दें और चिंता को त्याग कर पूरी मेहनत से, ईमानदारी के साथ अपने काम को करते रहें। शनिदेव आपकी मेहनत के साथ साथ न्याय ही करेंगे। अब शनि जो है सात जनवरी से अस्त भी चल रहे हैं और दस फरवरी तक अस्त रहने वाले हैं। अब जब तक ये अस्त रहते हैं तब तक इनका प्रभाव बहुत अधिक नहीं होगा, ना के बराबर इनका प्रभाव होगा। नक्षत्र का परिवर्तन किया है तब भी, क्योंकि अस्त होने का मतलब ही होता है अर्थहीन, तेजहीन हो जाना, यानी किसी भी काम का कोई रिजल्ट ना देना। लेकिन जैसे ही शनि उदय होंगे दस फरवरी को, तो इनका जो प्रभाव है वो आपके ऊपर आना शुरू हो जाएगा और आपके लिए ये प्रभाव बेहद अच्छा होगा। इस गोचर के दौरान आप अपने मकान बनाने के सपने को भी पूरा कर सकते हैं। सामाजिक दृष्टिकोण से आपके लिए बहुत अच्छा समय रहेगा, आपका मान सम्मान बढ़ेगा, कार्यक्षेत्र में आपको सफलता प्राप्त होगी, आर्थिक पक्ष मजबूत कर पाएंगे। साथ में किसी काम में बहुत मेहनत करने के बावजूद अगर उसका फल आपको तभी नहीं मिलता है तो आपको निराश नहीं होना है, क्योंकि इस दौरान हो सकता है आपको जो रिजल्ट है, जो लाभ है, उसको मिलने में थोड़ी देरी हो जाए। तो इसका मतलब ये नहीं कि आपके काम का जो फल है वो आपको नहीं प्राप्त हुआ है, बस आपको धैर्य रखना है। शनि उदय होंगे, उदय होने के बाद आपके जो कर्म है, जो आपके अच्छे काम है, उनका रिजल्ट, मेहनत का रिजल्ट आपको मिलना शुरू हो जाएगा। आपको अपनी प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ, इन दोनों के बीच में सामंजस्य बिठाकर चलना होगा। और कुछ जो चीज़ें हमने बताई कि जैसे कि माता-पिता के स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना है, उनके स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियां देखने को ज़रूर मिल सकती हैं। और इस दौरान जो शनि के बात कर रहे हैं, आपको थोड़ी सी सावधानी और रखनी है, जैसे कि वाहन चलाते समय आपको सावधानी रखनी होगी। वाहन यातायात के सभी नियमों का पालन आपको करना होगा, उनका पालन करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। अब यहाँ कुछ अच्छे योग भी हैं, जैसे कि शुक्र आपके साथ, आपके शनि के साथ बैठे हुए हैं, जो आपकी राशि के स्वामी हैं। तो जब तक शनि के साथ शुक्र बैठे हैं तो वहां से आपको माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी, धन लक्ष्मी योग भी आपके लिए बनेगा।
तो शुक्र का प्रभाव आपके लिए बहुत शुभ रहेगा, क्योंकि शनि वहाँ उनको ना तो पीड़ित कर रहे हैं, ना शनि का प्रभाव वहाँ बहुत ज़्यादा है, क्योंकि शनि अस्त चल रहे हैं। तो शुक्र का ये जो प्रभाव है ये आपके लिए बेहद अच्छा है। चौथे भाव में है, पारिवारिक जीवन में खुशियों के लाने वाले भाव में है, तो पारिवारिक जीवन आपका अच्छा रहेगा, परिवार में खुशियों का आगमन होगा। विद्यार्थियों के लिए भी शनि का ये नक्षत्र का परिवर्तन बेहद अच्छा है। उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जो विदेश जाना चाहते हैं, उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जो विदेश में रहना चाहते हैं, बसना चाहते हैं, अपने करियर की शुरुआत करना चाहते हैं, क्योंकि शनि कहीं ना कहीं दूर की यात्रा कराता है, दूर की यात्रा का योग बनाता है। कोशिश करते हैं तो रिजल्ट भी मिलता है और रिजल्ट हमेशा कोशिश करने से ही मिलता है, इसलिए आपको कोशिश करनी होगी। विद्यार्थी को अगर अपना करियर बनाना है, बाहर जाना चाहते हैं, अगर विद्यार्थी बाहर अच्छी एजुकेशन प्राप्त करना चाहते हैं तो प्रयास जरूर करें, उन प्रयासों का सफल होगा। लेकिन ये प्रयास आपको 10 फरवरी के बाद ही करने हैं, जब शनि उदय होंगे। और कुछ उपाय भी हैं जो आपके लिए बहुत लाभकर साबित होंगे। उपाय के लिए आपको एक तो जो मंदिर है, शनि मंदिर होते हैं, शनि मंदिर में जाकर शनि मंत्र का जप कर सकते हैं। और जो हर महीने इस कार्य को आप हर महीने की अमावस्या को करें, हर महीने की अमावस्या की रात को किसी गरीब को या किसी अंधे व्यक्ति को या किसी बीमार व्यक्ति को अन्नदान करें, बहुत लाभ मिलेगा। और हनुमान जी को गुड़ और चने से बनी किसी चीज़ का भोग लगाएं और भोग लगाकर उसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में बांटें। प्रसाद को जो आपने भोग लगाया है उसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आपको बांटना होगा, उसका बहुत अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके।